नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel IAS Prep पर। इन्वायरमेंट का एक टेस्ट हमने किया था, आज हम दूसरा टेस्ट करने जा रहे हैं। इस टेस्ट के अंतर्गत आज हम जो कवर करेंगे वो मैंने आपको पहले ही वो चैप्टर बता दिया था। उस चैप्टर का नाम है पारिस्थितिकी एवं पारिस्थितिकी तंत्र। इससे रिलेटेड जो भी प्रश्न इंपॉर्टेंट थे, जो भी फैक्ट इंपॉर्टेंट थे, उनको यहाँ पर रखा गया है। मैं ओम प्रकाश पांडे, आपका गाइड, आपका दोस्त। चलिए शुरू करते हैं इस टेस्ट को। तरीका वही होगा, 20 प्रश्न हैं इसमें। आप लोग अपना स्कोर माइनस मार्किंग करके, यानी जो गलत होंगे उनको निकाल कर ज़रूर शेयर करेंगे और अपनी राय रखेंगे। जो प्रश्न मैं पूछूंगा उसका आप उत्तर देंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सत्य कथनों की पहचान करना है। कौन सा सत्य कथन है? पारिस्थितिक तंत्र शब्द का प्रयोग एजी टांसले ने किया था। सर्वप्रथम एजी टांसले ने किया था। और पारिस्थितिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग हैकल ने किया था। दोनों ध्यान रखिएगा, ऊपर सिस्टम तंत्र लगा हुआ है और जो नीचे वाला है वो केवल पारिस्थितिकी है, ठीक है ना। तो दोनों शब्दों का प्रयोग आपको बताना है, सर्वप्रथम किसने किया था। अपना उत्तर आप टिक करें। पहला स्टेटमेंट सही है, एजी टांसले ने किया था, और दूसरा भी सही है, इसका हैकेल ने किया था पारिस्थितिकी शब्द का। इकोलॉजी आप पढ़ते हैं ना, इकोलॉजी की स्पेलिंग होती है E C O L O G Y, है ना, इकोलॉजी। जो हैकेल महोदय ने किया था, इन्होंने इसके आगे एक ओ लगा के किया था, बाद में धीरे धीरे ये इकोलॉजी हो गया, ओ ओकियोलॉजी ऐसे कुछ लिखा रहता था। तो इसका आंसर कुल मिलाकर आप जान लीजिए कि ये सी है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही है। प्रश्न संख्या दो है, असुमेलित युग्म की पहचान कीजिए। उत्पादक प्रथम पोषण स्तर, प्राथमिक उपभोक्ता द्वितीय पोषण स्तर, द्वितीय उपभोक्ता तृतीय पोषण स्तर और तृतीय उपभोक्ता अपघटक। बताना है कौन सा असुमेलित है, यानी कि सही नहीं है। आप अपना आंसर टिक करें और इसका सही आंसर है डी, ये सही नहीं है। उत्पादक जो होते हैं ये प्रथम पोषण स्तर माने जाते हैं, प्रथम पोषण स्तर पर उत्पादक होते हैं, द्वितीय पोषण स्तर पर प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं और तृतीय पोषण स्तर पर द्वितीय उपभोक्ता होते हैं। तृतीय पोषण स्तर पर द्वितीय उपभोक्ता होते हैं। लेकिन जो ये अपघटक है, ये ये जो है ये तृतीय उपभोक्ता नहीं होते हैं। तृतीय उपभोक्ता के स्तर पर चतुर्थ पोषण स्तर होता है और उनके बाद की ये अवस्था है, तो ये गलत हो जाएगा, टू का हो जाएगा डी। निम्नलिखित में से कौन सा पारिस्थितिक तंत्र का अजैविक घटक नहीं है? प्रश्न संख्या तीन, यानी कि कौन सा अजैविक घटक नहीं है, अजैविक के अलावा क्या हो सकता है? जिस पारिस्थितिक तंत्र के जो घटक होते हैं जैविक अजैविक में हम उनको बांटते हैं, तो कौन से जैविक है आपको बता देना है। इसमें से एक कोई है, सौर ऊर्जा, खनिज, कार्बोहाइड्रेट, अपघटक।
बताइए। और इसका सही आंसर है थ्री का अपघटक। अपघटक जो है ये अजैविक घटक नहीं है, ये जैविक घटक है। उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक, है ना, ये सब क्या है, जैविक घटक है। क्वेश्चन नंबर चार, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? बकरी प्राथमिक उपभोक्ता, सांप द्वितीयक उपभोक्ता, भेड़िया तृतीयक उपभोक्ता, शेर तृतीयक उपभोक्ता। बताइए कौन सा सुमेलित नहीं है? बकरी प्राथमिक उपभोक्ता सही है, आप अपना आंसर टिक कर लीजिएगा, उसके बाद मेरे से मिलाइएगा। सांप द्वितीय उपभोक्ता सही है, शेर तृतीयक उपभोक्ता सही है, लेकिन भेड़िया जो है ये तृतीयक उपभोक्ता नहीं होता है। आप शेर से तुलना करके ये मत मानिएगा कि भेड़ भी तृतीयक होता है, ये द्वितीयक उपभोक्ता के अंतर्गत आता है। तो फोर का आंसर हो जाएगा सी, सांप और भेड़िया ये दोनों ही द्वितीयक उपभोक्ता के अंतर्गत आते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्नलिखित कथनों में से सत्य कथन की पहचान करना है आपको। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह एक दिशीय होता है, सही है? अब सोचिए सही है या गलत है। बढ़ते पोषण स्तरों में ऊर्जा की प्रगामी हानि होती है, बताइए। पहला स्टेटमेंट सही है, एक दिशीय होता है, एक दिशीय ये होता है क्योंकि ऊर्जा जैसे पारिस्थितिक तंत्र में सौर विकिरण के रूप में ऊर्जा आती है, विभिन्न पोषणों स्तरों, पोषण स्तरों में वो जाती है, लेकिन फिर से उसका उल्टा उपयोग नहीं हो सकता, इधर से फिर से सूरज की तरफ वो नहीं जा सकती है, है ना, वो यहीं पे फिर नष्ट हो जाती है। तो ऊर्जा का प्रवाह एक दिशीय होता है। बढ़ते पोषण स्तरों में ऊर्जा की प्रगामी हानि होती है, ये भी स्टेटमेंट सही है। एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर में जब ऊर्जा का ट्रांसफर होता है तो जैसे सौ यूनिट थी तो यहाँ से अगर अगले पोषण स्तर में जाएगी तो ये केवल दस प्रतिशत ऊर्जा ही जाएगी और सब हानि हो जाती है। इसको ऐसे फिर अगले पोषण स्तर में तो इसका फिर दस परसेंट यानी एक पे आ जाएगा, तो ऐसे ये आगे बढ़ती चली जाती है। पिछले पोषण स्तर से दस प्रतिशत ऊर्जा की ही प्राप्ति केवल अगले पोषण स्तर को हो पाती है। तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, फाइव का सी। क्वेश्चन नंबर छः, निम्नलिखित अक्षांशों से सॉरी निम्न अक्षांशों से सॉरी निम्न अक्षांशों से उच्च अक्षांशों की तरफ जाने पर सामान्य रूप से पारितंत्र की उत्पादकता और जैव विविधता में क्या होता है? निम्न से उच्च अक्षांशों में जाएंगे आप, वृद्धि होती है, कमी आती है। अगला विकल्प देख लीजिए, समान रूप से बना रहता है, कुछ कहा नहीं जा सकता। बताइए प्रश्न संख्या छः, निम्न अक्षांशों में तापमान ज़्यादा होता है, तापमान के साथ आर्द्रता ज़्यादा होती है, तो उत्पादकता क्या होती है और जैव विविधता क्या होती है, ये ज़्यादा होती है। लेकिन निम्न से जब उच्च की तरफ आप बढ़ते चले जाएंगे, ये देखिए मैं समझाए दे रहा हूँ आपको, ये निम्न जीरो डिग्री अक्षांश जो है इक्वेटर है, ये निम्न अक्षांश है। अब यहाँ से जब आप ऊपर जाएंगे यानी उच्च अक्षांशों की तरफ जाएंगे तो तापमान, आर्द्रता ये सब कम होगी और जैव विविधता और उत्पादकता में कमी आती चली जाएगी। तो आंसर हो जाएगा सिक्स का बी, कमी आती है। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म असुमेलित है? पुस्ताज Venezuela, savanna Africa, campos Brazil, prairie उत्तरी अमेरिका। आपको बताना है कौन सा असुमेलित है इनमें से। सवाना अफ्रीका सही है, आपको पता होगा, कंपोज ब्राजील सही है, प्रेरी उत्तरी अमेरिका सही है। पुस्ताज वेनेजुएला सही नहीं है। पुस्ताज कहाँ पाया जाता है? हंगरी में पाया जाता है, हंगरी का है ये, ठीक है ना। हंगरी के ये सब क्या है? घास के मैदान, मतलब हंगरी के क्या ये सारे घास के मैदान है, पुस्ताज हंगरी का घास का मैदान है। इसके अलावा आपने डाउन्स कई बार पूछा जा चुका है, डाउन्स कहाँ का है कमेंट बॉक्स में आप लोग बताएंगे। जब लिखा करिए तो ऐसे लिखा करिए कि डाउन्स, आगे लिखा करिए कि वो कहाँ का है। ऐसे आपको बताना है, स्टेपीज बता देना है, स्टेपीज का क्षेत्र क्या है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर आठ पे चलते हैं। ये कुछ बातें लिखी हुई हैं, कुछ विशेषताएं यहाँ पर लिखी हुई हैं, उनके आधार पर आपको वनस्पति की पहचान करनी है। ये झाड़ियों के रूप में पाए जाते हैं, पत्तियां या तो नहीं होती हैं या होती हैं, या तो बहुत छोटी व नुकीली होती हैं, होती हैं तो बहुत छोटी या नुकीली होती हैं। गूदेदार तने पाए जाते हैं, जड़ें काफ़ी विकसित होती हैं। उपर्युक्त विशेषताओं के आधार पर वनस्पति की पहचान कीजिए। क्वेश्चन नंबर आठ, तो ये टुंड्रा वनस्पति है कि टैगा है कि मरुस्थलीय है कि पहाड़ी, इनमें से कोई एक प्रकार की ये वनस्पति है। आपको बताना है किस प्रकार की वनस्पति है। प्रश्न संख्या आठ को आप सही से पढ़िए, उसका उत्तर दीजिए। मैं थोड़ा सा समय आपको पाँच सेकंड और दे रहा हूँ और इसका सही आंसर है ये मरुस्थलीय वनस्पति है, ठीक है ना। आप जैसे ये पाइए कि पत्तियां छोटी नुकीली होती हैं, ये पहचान लीजिए, और गूदेदार तने पाए जाते हैं क्योंकि वहाँ पे जल की मात्रा बहुत कम होती है, तो हर रूप में जल बचाने का प्रयास करते हैं ये पेड़ पौधे। प्रश्न संख्या नौ, निम्नलिखित में से कौन सा या से संक्रमणकालीन पारिस्थितिकी तंत्र के उदाहरण हैं? आपको इसमें से बताना है। आर्द्रभूमि, ज्वार नदमुख, मैंग्रोव। संक्रमणकालीन पारिस्थितिकी तंत्र अगर आपको संक्रमणकालीन से यहाँ पे ठीक है, ये भी कहा जा सकता है, यानी कि संक्रमण वाले, यानी कि जो जलीय और स्थलीय दोनों के मध्य में पाए जाते हैं, ठीक है ना। जो जलीय, जैसे संक्रमणकालीन पारिस्थितिक तंत्र को आप कैसे परिभाषित करेंगे?
एक जैसे स्वच्छ जल पारिस्थितिक तंत्र हो गया, दूसरा हो गया सागरीय जल पारिस्थितिक तंत्र हो गया, लेकिन इसके बीच में जो पाया जाता है ऐसा पारिस्थितिक तंत्र, तो उसको आप बताइए इनमें से कौन से हैं उसके उदाहरण। आर्द्र भूमि, ज्वार नदमुख, मैंग्रोव। आंसर टिक करिए और इसका सही आंसर है सभी, एक दो तीन सारे हो जाएंगे, ठीक है ना। ये सब संक्रमणकालीन पारिस्थितिक तंत्र के उदाहरण हैं। समुद्रों का वर्षावन किसे कहा जाता है? प्रश्न संख्या दस, महासागरीय शैवाल को, महासागर का दिखने वाला जो रंग होता है, प्रवाल भित्ति को, इनमें से कोई नहीं। उत्तर इसका सही है सी, प्रवाल भित्ति को समुद्रों का वर्षावन कहा जाता है। पूछा गया प्रश्न है, याद करिए इसको। प्रवाल विरंजन के लिए उत्तरदायी, ये कर्क लिख गया, देखिए ये कारक वहां पे होना चाहिए, मैं ही टाइप करता हूं, मुझसे ही गलती होती है, ठीक है ना। तो उत्तरदायी कारक कौन से हैं प्रवाल विरंजन के लिए? भूमंडलीय तापन, अवसादों में वृद्धि, मशीनीकृत व अवैज्ञानिक मत्स्य दोहन, कोरल खनन। विकल्प इसमें है एक व दो, फिर अगला विकल्प है दो व सॉरी एक दो चार, दो तीन चार, उपर्युक्त सभी। आप अपना आंसर टिक करें, फिर से इसमें देख लीजिए कौन से प्रवाल विरंजन के लिए उत्तरदायी कारक हैं। भूमंडलीय तापन है, अवसादों में वृद्धि है, मशीनीकृत तो अवैज्ञानिक मत्स्य दोहन है और कोरल खनन, ये सारे प्रवाल विरंजन के कारक हैं। प्रवाल विरंजन क्या होता है आप लोगों ने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? प्रवाल विरंजन आप ये जान लीजिए कि जो प्रवाल होता है, प्रवाल पर कुछ जीव रहते हैं, है ना, रंगीन शैवाल होते हैं वो, और वो जब किसी पर्या पर्यावरणीय नकारात्मक कारण के कारण कोई पर्यावरण में नकारात्मक परिवर्तन होता है, जैसे ये परिवर्तन है, भूमंडलीय तापन है, अवसादों में वृद्धि है, कोरल खनन है, इन या अवैज्ञानिक तरीके से मछली मारा जाना, ये सारे कारक हैं, इनके कारण से वो जीव नष्ट होने लगते हैं, वो ऊपर से हट जाते हैं और धीरे धीरे प्रवाल का जो रंग होता है वो कलर हट जाता है और वो हो जाता है किस कलर का, सफ़ेद कलर का होने लगता है, वाइट कलर का। तो इसको प्रवाल विरंजन कहते हैं। इसके लिए ये सारे कारक उत्तरदायी हैं। इसका ग्यारह का आंसर हो जाएगा डी, उपर्युक्त सभी कारक, ठीक है ना। <coughs> सॉरी। निम्नलिखित में से सत्य कथनों की पहचान कीजिए। विश्व आर्द्र भूमि दिवस दो फरवरी को मनाया जाता है, पहला स्टेटमेंट। भारत सन उन्नीस सौ बयासी में रामसर समझौते का सदस्य बना, दूसरा स्टेटमेंट। तीसरा स्टेटमेंट है भारत के भौगोलिक क्षेत्र का चार दशमलव छः तीन फीसदी आर्द्र भूमि के अंतर्गत आता है। बताइए कौन सा इसमें सही है? विकल्प आप देख लीजिए, दूसरा व तीसरा, पहला व दूसरा सभी सही हैं, कोई भी सही नहीं है।
और प्रश्न संख्या बारह का सही आंसर है कि सभी सही हैं। दो फरवरी को मनाया जाता है, बयासी में सदस्य बना, चार दशमलव छः तीन प्रतिशत आर्द्र भूमि के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नंबर तेरह, असुमेलित युग्म की पहचान कीजिए। वेम्बनाड केरल, दीपोर बिल अरुणाचल प्रदेश, भोज मध्य प्रदेश, पोंग डैम झील हिमाचल प्रदेश। बताइए कौन सा असुमेलित है? राज्य दिए हुए हैं और ये कैसे स्थल हैं, ये भी कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि आप समझ पा रहे हैं कि नहीं। आप यही नहीं जान पाएंगे ये क्या है तो कैसे उत्तर देंगे, ठीक है ना। पहला सही है, तीसरा भी सही है, सी वाला विकल्प भोज मध्य प्रदेश में है, वेम्बनाड केरल में है और पोंग डैम झील हिमाचल प्रदेश में है। दीपोर बिल की जहां तक बात है, ये कहाँ है बताइए? असम में है। दीपोर बिल असम में है, तो तेरह का बी हो जाएगा आंसर। ये यहाँ पर गलत दिया हुआ है। आगे हम बात करते हैं प्रश्न संख्या चौदह की। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक मैंग्रोव क्षेत्र हैं? आंध्र प्रदेश में, गुजरात में, पश्चिम बंगाल में, केरल में। सही उत्तर आप अपना टिक करें और इसका सही उत्तर है पश्चिम बंगाल में। कोई एक सदस्य, दो सदस्य, मैं आशा करता हूं कि कई लोग अवरोही क्रम में जो मैंग्रोव का क्षेत्र है उसको सजा के लिखेंगे। सबसे ज़्यादा पश्चिम बंगाल में, इसके बाद में क्या है, कम से कम तीन या चार स्थान। देखते हैं कौन करता है। भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय आर्द्रभूमि संरक्षण कार्यक्रम चलाया गया, किस सन में चलाया गया? ऐसे प्रश्न भी पूछे जाते हैं पीसीएस में, कहीं भी पूछे जा सकते हैं। 2000, 2001 में, अट्ठानबे निन्यानबे में, 2004-5 में, उन्नीस सौ पचासी छियासी में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह और इसका सही आंसर है उन्नीस सौ पचासी छियासी, डी आंसर सही है। निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का विशालतम पारितंत्र है? पीसीएस का पूछा हुआ प्रश्न है, कौन सा है बताइए? समुद्र, घास के मैदान, वन, पर्वत। बताइए आंसर क्या होगा इसका। बहुत कठिन प्रश्न है, बहुत सरल प्रश्न है, ये पूछा हुआ प्रश्न है। आप अपना आंसर दीजिए, कौन सा विश्व का विशालतम पारिस्थितिक तंत्र है? तो इसका आंसर सिंपल सा है, ए हो जाएगा, मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड। एक चीज मैं बताना चाहता हूं कि जब आपको क्वेश्चन बहुत सरल लगे तो उसको थोड़ा ध्यान से पढ़ना चाहिए, इसीलिए मैं यहाँ पे ज़्यादा समय देता हूँ कि आपकी आदत बने। पता चले कि हम उसको बड़ा सरल मान के वो फट से टिक कर दिए और पता चला वो गलत हो गया, ठीक है ना। तो समुद्र यहाँ पर हो जाएगा सबसे सही, सॉरी सबसे सही नहीं, सबसे बड़ा यही पारिस्थितिक तंत्र है।
अगला प्रश्न हम देखते हैं, मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड क्या है? रामसर कन्वेंशन के अंतर्गत एक स्वैच्छिक तंत्र, पहला विकल्प, पारिस्थितिक रूप से संकटग्रस्त आर्द्र भूमियों की सूची बनाने वाला तंत्र, दूसरा विकल्प। तीसरा है कि उपयुक्त दोनों सही हैं और चौथा है दोनों में से कोई सही नहीं है। मॉन्ट्रैक्स रिकॉर्ड क्या है? पहला देखिए, रामसर कन्वेंशन के अंतर्गत एक स्वैच्छिक तंत्र सही है और दूसरा भी सही है कि आर्द्र भूमियों की सूची बनाने वाला तंत्र है। आपसे ये भी प्रश्न एक ऐसे पूछा जा सकता है, पहला स्टेटमेंट नहीं देगा दूसरा ही पूछ लेगा निम्नलिखित में से क्या काम करता है, तो ये आंसर हो जाएगा सत्रह का सी कि दोनों के दोनों सही है। प्रश्न संख्या अठारह, निम्नलिखित में से कौन सा पद केवल जीव द्वारा ग्रहण किए गए स्थान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का भी वर्णन करता है? पहला विकल्प संक्रमिका यानी इकोटोन, दूसरा है पारिस्थितिक कर्मता नीचे, और तीसरा है आवास, और चौथा है आवास क्षेत्र। चारों विकल्प में से आपका एक विकल्प आंसर है। यूपीएससी 2017 या कब पूछा गया ये प्रश्न है, 2017 में ही शायद पूछा गया है ये प्रश्न, ठीक है ना। आप अपना आंसर बहुत सोच समझ कर दीजिए, मैं आशा करता हूं कि आप ये प्रश्न गलत नहीं करेंगे। 2013 में ये पूछा गया था प्रश्न, 2013 में, 17 में नहीं 13 में पूछा गया है, बताइए। और इसका सही आंसर है अठारह का बी। याद रखिएगा, प्रश्न कभी भी पूछा जा सकता है। एल्गी ब्लूम शब्द संदर्भित करता है, एल्गी ब्लूम क्या होता है? ब्लूम शब्द का अर्थ अगर आपको पता होगा तो आप जान जाएंगे। जलीय पारितंत्र में सुपोषण के कारण तीव्रता से शैवालों में वृद्धि, जलीय पारितंत्र में फाइटोप्लैंक्टन में तीव्रता से वृद्धि, शैवालों का नष्ट हो जाना, मैंग्रोव वनस्पति को मानवीय गतिविधियों से होने वाली हानि। सही आंसर आप बताइए। ब्लूम शब्द का अगर अर्थ आपको पता होगा वृद्धि होता है, तो ये सी और डी विकल्प तो खत्म ही हो जाएंगे। अब बचा दो विकल्प ए और बी। सुपोषण के कारण तीव्रता से शैवालों में वृद्धि की फाइटोप्लैंक्टन में तीव्रता से वृद्धि, तय करिए। अब इतना हेल्प मैंने कर दिया है और इसका सही आंसर है, पहले आप अपना टिक करें, मैं पहले नहीं बताऊंगा। और चीटिंग तो करिएगा ही नहीं, अपने साथ कोई थोड़ी चीटिंग करता है। पहला विकल्प इसका सही है, जलीय पारितंत्र में सुपोषण के कारण तीव्रता से, तीव्र गति से जो शैवालों में वृद्धि होती है वो एल्गी ब्लूम कहलाता है। प्रश्न संख्या 20 और इस टेस्ट का ये अंतिम प्रश्न, निम्नलिखित आर्द्र क्षेत्रों में किसे, किन्हें रामसर का दर्जा प्राप्त है? पीसीएस का पूछा हुआ प्रश्न। चार पांच प्रश्न मैं ऐसे रखता हूं। चिल्का झील, केवला देव राष्ट्रीय उद्यान, लोकटक झील, वुलर झील किसे प्राप्त है? प्रश्न संख्या 20, उत्तर दीजिए। किसे आर्द्र क्षेत्रों में रामसर का दर्जा प्राप्त है?
आर्द्र क्षेत्रों में ये जो दिए हुए हैं, और इसका आंसर है सभी, सबको प्राप्त है। ये जितने भी हैं, चिल्का झील, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, लोकटक झील, वुलर झील। एक प्रश्न आपके लिए है कि भारत में कितने ऐसे स्थलों को आर्द्र क्षेत्र का दर्जा प्राप्त है, कितने आर्द्र क्षेत्रों को रामसर का दर्जा प्राप्त है, संख्या आपको बतानी है। कितने क्षेत्रों को रामसर का दर्जा प्राप्त है आर्द्र क्षेत्रों को, संख्या आपको बतानी है, नंबर आपको टाइप करना है। स्कोर जरूर शेयर कीजिएगा, पंद्रह से ऊपर है, पंद्रह के लगभग अगर आ जा रहा है तो, तो बहुत अच्छा है, सत्रह अठारह आता है तो, तो बहुत मोर देन अच्छा है, एक्सीलेंट है। और अगर आपका पंद्रह से कम आता है, थोड़ा सा आप मेहनत और ज़्यादा करिए, दस से कम आता है तो बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। फिर मिलते हैं, ज्योग्राफी का टेस्ट आप कर लीजिए, छः टेस्ट तक वहाँ पे हो गए हैं। विश्व भूगोल का भी एक महत्वपूर्ण तथ्य करके एक सीरीज चल रही है, उसको भी आप देख सकते हैं। फिर मिलते हैं।